दोस्तों ओम नमः शिवाय। दोस्तों रोजाना अपना Rashifal देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन की बेल को दबा करके सेलेक्ट ऑल कर लें। Dhanu rashi वालों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 11 मई 2023 दिन गुरुवार के आपकी राशि के दैनिक Rashifal के बारे में कि आपकी राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है, किन किन चीजों से आज आपको सावधान रहना होगा, किन किन चीजों से आज आपको फायदा होगा, आपकी आज लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनेस और व्यापार कैसा रहेगा, और साथ ही साथ आज आपका भाग्यशाली अंक क्या रहेगा, भाग्यशाली रंग क्या रहेगा, आज आपके लिए कौन कौन से उपाय लाभकारी साबित होंगे, और साथ ही साथ आज आपके भाग्य का आपको कितना प्रतिशत साथ मिलेगा, और साथ ही साथ आज आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा, इन सभी की महत्वपूर्ण और सटीक जानकारी इस वीडियो के माध्यम से हम आपको देने वाले हैं। इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा आपकी राशि वालों के लिए आज का दिन। दोस्तों आज आप किसी रुके हुए काम को पूर्ण रूप से संपन्न करने में सफल रहेंगे। बेहतरी के लिए आज आप कुछ सकारात्मक बदलाव लाने पर भी विचार करेंगे। आपके विनम्र स्वभाव की वजह से समाज व संबंधियों में आपका उचित स्थान बना रहेगा। साथ ही साथ आज आप धैर्य व विवेक का उपयोग करके किसी भी समस्या को सुलझाने में सक्षम रहेंगे। आर्थिक पक्ष पहले से अधिक मजबूत स्थिति में रहेगा। परिवार के लोगों की छोटी मोटी जरूरतों का ध्यान रखना आपको आज खुशी प्रदान करेगा। पुराने मित्रों से भी आज मुलाकात हो सकती है। साथ ही साथ आपको बता दें, आर्थिक मामलों में भी आज आपको काफी सूझबूझ व सोच विचार कर कर निर्णय लेना होगा। किसी प्रकार का विश्वासघात या फिर आपके साथ धोखा हो सकता है। अपना कोई भी प्लान किसी के समक्ष सार्वजनिक आप ना करें तथा अपनी महत्वपूर्ण वस्तुओं को बहुत अधिक संभाल कर रखें। और साथ ही साथ बता दें, वाहन या फिर कोई भी मशीनरी संबंधी उपकरण बहुत ध्यान पूर्वक आज आप इस्तेमाल करें। साथ ही साथ किसी रिश्तेदार से संबंधित कोई अप्रिय या अशुभ समाचार आपको मिल सकता है। खर्चों की भी अधिकता पर आज आपको अंकुश लगाकर रखना आवश्यक है। और साथ ही साथ आपको बता दें, पुरानी गलतियों से सीखकर आज और अधिक बेहतरीन नीतियों पर आज आप विचार करेंगे। स्वयं को उत्तम स्थिति में भी पाएंगे और सफलता भी आज आपके हाथ लगेगी। घर के नवीनीकरण तथा साज सज्जा संबंधी कोई रूपरेखा भी आज बनेगी। और साथ ही साथ बता दें, धार्मिक तथा आध्यात्मिक गतिविधियों में आज आपका रुझान रहेगा। किसी जरूरतमंद की मदद करने से आत्मिक खुशी की आपको प्राप्ति होगी। किसी शुभ चिंतक का आशीर्वाद व शुभ कामनाएं आपके लिए वरदान साबित होंगी। साथ ही साथ आपको बता दें, अपने रिश्तेदारों के साथ संबंध खराब होने की भी आशंका है, इसलिए क्रोधी स्वभाव पर आपको नियंत्रण रखने की आवश्यकता है। कोई अप्रिय समाचार मिलने से मन थोड़ा उदास रहेगा। युवा वर्ग आज कुछ तनाव की स्थिति से गुजर सकते हैं, इसलिए अपने आप को सकारात्मक बनाकर रखना आपके लिए अति आवश्यक है। साथ ही साथ आज कभी-कभी किसी काम में मनो अनुकूल परिणाम ना मिलने से आप असहज महसूस कर सकते हैं, परंतु जल्द ही समाधान भी आपको प्राप्त होगा। व्यर्थ के कामों में आप समय नष्ट ना करें तथा खर्चे भी बजट के अनुसार ही करें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। और दोस्तों, आपको यह भी बता दें, आपकी योग्यता व क्षमता लोगों के सामने आने से उनके दिल में आपके प्रति विशेष सम्मान भी रहेगा। किसी जरूरतमंद मित्र की मदद करने से आत्मिक शांति आपको प्राप्त होगी। कुछ समय परिवार के साथ हास प्रयास तथा मनोरंजन संबंधी कार्यों में भी व्यतीत होगा, जिससे आपको काफी खुशी महसूस होगी और घर परिवार का वातावरण बहुत ही खुशनुमा रहेगा। साथ ही साथ बता दें, अध्ययनरत विद्यार्थी आलस की वजह से पढ़ाई में पिछड़ सकते हैं। किसी भी प्रकार की यात्रा को करने से आप परहेज करें, क्योंकि किसी भी प्रकार का फायदा आज आपको ना होने की स्थिति लग रही है। संतान की परेशानी में आज आपका सहयोग उत्तम रहेगा। और दोस्तों, साथ ही साथ बात करें आज आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी, तो दोस्तों आपको बता दें, पति पत्नी के बीच आपसी सामंजस्य मधुर रहेगा। पुराने मित्र से मुलाकात आज आपको प्रसन्नता देगी तथा पुरानी यादें भी ताजा होंगी। घर का वातावरण आज खुशनुमा बना रहेगा। जीवन साथी के साथ संबंध भी मधुरतापूर्ण रहेंगे। और आपको बता दें, आज अत्यधिक व्यस्तता के बावजूद घर परिवार पर समय देना पारिवारिक संबंधों को और अधिक मजबूत करेगा तथा घर का वातावरण खुशनुमा बना रहेगा। जीवन साथी का सहयोग परिवार के वातावरण को शांतिपूर्ण तथा अनुशासित बनाकर रखेगा। किसी मांगलिक कार्य संबंधी आज योजनाएं भी बन सकती हैं। प्रेम जीवन के लिए आज का दिन आपके लिए बहुत ही अच्छा साबित होगा। और दोस्तों, साथ ही साथ बात करें आज आपका व्यवसाय और करियर कैसा रहेगा, तो दोस्तों आपको बता दें, कार्य क्षेत्र में मरम्मत व रंग रोगन संबंधी कार्यों की आज योजना बनेगी। युवा वर्ग को अपने कैरियर से संबंधित कोई महत्वपूर्ण सूचना आज मिल सकती है।
जिससे उनकी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा। कमीशन संबंधित व्यवसाय में आज सफलता प्राप्त होगी। साथ ही साथ व्यवसाय संबंधी नई नई बातों की जानकारी आज आपको प्राप्त होगी। इससे आज आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा। ऑफिस के काम से किसी टूर पर भी आज आपको जाना पड़ सकता है। साथ ही आज बोनस या तरक्की के भी योग आपके लिए बन रहे हैं। और आपको यह भी बता दें, कार्य क्षेत्र में अपने प्रतिनिधियों की गतिविधियों को नजरअंदाज आप ना करें। वे लोग आपकी कार्य प्रणाली की नकल कर सकते हैं। किसी उच्च व वरिष्ठ अधिकारी के सहयोग से राजकीय काम आज पूर्ण होंगे। कहीं से रुका हुआ या फिर उधार दिया हुआ पैसा भी आज आपको प्राप्त हो सकता है। साथ ही साथ आज आप अपने कार्य क्षेत्र में, अपनी गतिविधियों में और अधिक सुधार लाने का प्रयत्न करेंगे। परंतु आज यदि आप कोई डील करते हैं तो डील करते समय बहुत अधिक चौकन्ना रहने की आपको आवश्यकता है। थोड़ी सी असावधानी या फिर गलती का बड़ा खामियाजा आपको आज भुगतना पड़ सकता है। आपको बता दें, नौकरी में कोई तरक्की मिलने की आज उम्मीद है, जिससे आपको खुशी का अनुभव होगा। दोस्तों, यूं कहें कि आज आप अपनी सफलताओं के झंडे गाड़ने वाले हैं। करियर संबंधी आज के दिन आपके लिए अत्यंत लाभकारी और बहुत ही अच्छा दिन साबित होगा। भरपूर लाभ उठाएं आज के दिन का। और दोस्तों, साथ ही साथ अब बात करते हैं आज आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा। तो दोस्तों, आपको बता दें, ब्लड प्रेशर तथा डायबिटीज की परेशानी से संबंधित लोग आज अपना ध्यान विशेष रूप से रखें। तनाव को अपने ऊपर हावी ना होने दें। अपनी दिनचर्या को संयमित रखें। बदलते मौसम के नकारात्मक प्रभाव का असर आपके स्वास्थ्य पर भी पड़ सकता है। इसके लिए आप आयुर्वेदिक चीजों का अधिक से अधिक प्रयोग करें। नियमित योग और प्राणायाम का सहारा लें, आपके स्वास्थ्य के लिए अच्छा रहेगा। दोस्तों, साथ ही साथ बात करें आज आपके लिए भाग्यशाली अंक क्या रहने वाला है। तो दोस्तों, आपको बता दें आज आपके लिए भाग्यशाली अंक रहने वाला है पांच और भाग्यशाली रंग रहने वाला है गहरा नारंगी। दोस्तों, साथ ही साथ बात करें आज आपके लिए कौन कौन से उपाय लाभकारी साबित होंगे, किन किन उपायों को करने से आपको लाभ मिलेगा। तो दोस्तों, आपको बता दें आप गेहूं के 11 दाने, या दोस्तों गेहूं के 11 दाने यदि आप सूर्य उदय के समय खाते हैं तो आपके जीवन से तत्काल गरीबी खत्म हो जाएगी, आर्थिक स्थिति पहले से बेहतर हो जाएगी, धन लाभ के योग बनते हैं, नौकरी बिजनेस व्यापार में तरक्की के योग बनते हैं। या दोस्तों 11 दाने सूर्य उदय के समय खाएं, आपको लाभ मिलेगा। और दोस्तों साथ ही साथ आप क्या करें, मीठे चावल बनाकर गरीबों में बांटें। ऐसा यदि आप करते हैं तो आर्थिक स्थिति तो मजबूत होती ही होती है, इससे आपको रोजगार प्राप्ति के भी योग बनते हैं और जीवन में किसी भी प्रकार की कोई परेशानी है, उस परेशानी से धीरे धीरे आपको छुटकारा मिल जाएगा और आपको अपने जीवन में अपार धन सुख संपत्ति की प्राप्ति होगी। जय दोस्तों, इन उपायों में से कोई भी उपाय कर लें, आपको लाभ अवश्य मिलेगा। जय दोस्तों, साथ ही साथ बात करें आज आपको आपके भाग्य का कितना प्रतिशत साथ मिलेगा, तो दोस्तों आपको बता दें आज आपका भाग्य मीटर बता रहा है कि आज आपको आपके भाग्य का पूरे 93% साथ मिलेगा। हर हर महादेव, जय भोलेनाथ।